ओम नमः शिवाय। आज हम काल भैरव की अष्टमी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, तो हमारी वीडियो को आप अंत तक देखें। शिव शंकर के इस रूप भैरव का जन्म हुआ था। भैरव का अर्थ है भय को हरने वाला, इसलिए ऐसा माना जाता है कि काल अष्टमी के दिन जो व्यक्ति काल भैरव की पूजा करता है वह सारे भय उसके सारे भय का नाश होता है। काल अष्टमी के दिन भगवान शिव, माता पार्वती और काल भैरव की पूजा करनी चाहिए। विद्वानों का मानना है कि ये पूजा रात में की जाती है। कृष्ण पक्ष की अष्टमी को दोपहर के समय भगवान शंकर के अंश से भैरव रूप की उत्पत्ति हुई थी। मंगलवार को मध्याह्न में मार्गशीर्ष माह की अष्टमी तिथि होने से काल भैरव अष्टमी सत्ताईस नवंबर को मनाई जाएगी। नारद पुराण में बताया गया है कि काल भैरव की पूजा करने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। मनुष्य किसी रोग से लंबे समय से पीड़ित हो तो वह रोग, तकलीफ और दुख भी दूर होती है। काल भैरव की पूजा विधि। इस दिन भगवान शिव के स्वरूप काल भैरव की पूजा करनी चाहिए। काल अष्टमी के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य क्रिया आदि कर स्वच्छ हो जाए। संभव हो तो गंगा जल से शरीर को शुद्ध करें। व्रत करने का संकल्प करें। पितरों को याद कर लें और उनका श्राद्ध करें। ओम ह्रीं उन्मत्त भैरवाय नमः इस मंत्र का जप करें। इसके उपरांत काल भैरव की आराधना शुरू करें। अर्धरात्रि में धूप, काले तिल, दीपक, उड़द और सरसों के तेल से काल भैरव की पूजा करें। व्रत के संपूर्ण होने के बाद काले कुत्ते को मीठी रोटियां खिलाएं। काल भैरव की कथा। एक बार भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश यानी त्रिदेवों के बीच इस बात को लेकर विवाद हो गया कि उनमें से कौन सर्वश्रेष्ठ है। विवाद को सुलझाने के लिए समस्त देवी देवताओं की सभा बुलाई गई। सभा में काफी मंथन के बाद जो निष्कर्ष दिया उससे भगवान शिव और विष्णु तो सहमत हो गए, लेकिन ब्रह्मा जी संतुष्ट नहीं हुए। यहाँ तक कि भगवान शिव को अपमानित करने का भी प्रयास किया, जिससे भगवान शिव अत्यंत क्रोधित हो गए। भगवान शंकर के इस भयंकर रूप से ही काल भैरव की उत्पत्ति हुई। सभा में उपस्थित समस्त देवी देवता शिव के इस रूप को देखकर थर्राने लगे। काल भैरव जो कि काले कुत्ते पर सवार होकर हाथों में दंड लिए अवतरित हुए थे, ब्रह्मा जी पर प्रहार कर उनके एक सिर को अलग कर दिया। ब्रह्मा जी के पास अब केवल चार शीश ही बचे। उन्होंने क्षमा मांगकर काल भैरव के कोप से स्वयं को बचाया। ब्रह्मा जी के ब्रह्मा जी के माफी मांगने पर भगवान शिव पुनः अपने रूप में आ गए, लेकिन काल भैरव पर ब्रह्म हत्या का दोष चढ़ चुका था, जिससे मुक्ति के लिए वे कई वर्षों तक इधर उधर यहाँ वहाँ भटकते हुए वाराणसी में पहुँचे, जहाँ उन्हें इस पाप से मुक्ति मिली। भगवान काल भैरव को महाकालेश्वर दंडाधिपति भी कहा जाता है। वाराणसी में दंड से मुक्ति मिलने के कारण इन्हें दंडपाणी भी कहा जाता है। इस प्रकार काल भैरव की ये पूरी कहानी हमने आपको बताया। मान्यता है कि भक्तों के काल भैरव दयालु, कल्याण करने वाले, अति शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता हैं, लेकिन अनैतिक कार्य करने वालों के लिए ये दंडनायक हैं। इतना ही नहीं, ऐसा भी माना जाता है कि अगर इनके भक्तों का कोई अहित करता है तो वह उसे तीनों लोकों में कहीं भी शरण नहीं मिलती। मान्यता है कि काल भैरव भगवान को प्रसन्न करने के लिए मार्गशीर्ष मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि काफ़ी विशेष होती है। अब काल भैरव से जुड़े कुछ उपायों को कर लिया जाए तो आपकी जीवन की बाधाओं और परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है और आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। भगवान शिव का स्वरूप होने के कारण इस दिन भगवान शिव की पूजा करने से भी भगवान भैरव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। मनोकामना पूर्ति के लिए आज के दिन यानी सत्ताईस नवंबर को इक्कीस बिल्व पत्रों पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखें, शिवलिंग पर अर्पित करें। इसके बाद मन में अपनी मनोकामना कहें। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। काल भैरव जयंती के दिन ऐसे मंदिर में जाकर पूजन करें जहां कम लोग जाते हों या कई दिनों से किसी ने वहां पूजा न की हो। मान्यता है कि जो भैरव कम कम पूजे जाते हैं उनका पूजन करने से भगवान काल भैरव जल्दी प्रसन्न होते हैं। काल भैरव जयंती के दिन मंदिर में दीपक प्रज्वलित करें और भगवान भैरव को नारियल और जिलेबी का भोग लगाएं। भगवान भैरव का वाहन श्वान यानी कुत्ते को माना गया है। मान्यता अनुसार इस दिन भगवान भैरव की पूजा करने के साथ कुत्ते को भोजन अवश्य करवाना चाहिए। खास तौर पर काले कुत्ते को भोजन अवश्य करवाएं। इससे शनिदेव की कृपा भी प्राप्त होती है। इतना ही नहीं, ऐसा करने से जीवन की सभी बाधाओं से मुक्ति मिलती है। ओम नमः शिवाय। ओम काल भैरवाय नमः।